चलिए दोस्तों, तो बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं बैंकिंग ट्रांजैक्शंस की। अब बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का बेसिकली मतलब क्या है कि जो भी कोई लेन देन किसी भी प्रकार का, चाहे पैसा आए चाहे पैसा जाए, अगर वहां पे बैंक इन्वॉल्व है, मतलब आप कैश ट्रांजैक्शन नहीं कर रहे हैं, आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं थ्रू बैंकिंग चैनल, तो उस केस में कैसी कैसी ट्रांजैक्शंस हो सकती हैं और जैसे भी ट्रांजैक्शंस होंगी उनको हम अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड कैसे करेंगे, मतलब उसकी जर्नल एंट्रीज कैसे पास करेंगे, उसको अपने को समझना है इस पर्टिकुलर पार्ट के अंदर। तो हम यहाँ पे वैरायटी ऑफ ट्रांजैक्शंस देखेंगे कि कितने प्रकार के ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं और जो भी ट्रांजैक्शंस होंगे उसके इसमें हम अपने रूल्स को अप्लाई करते हुए समझेंगे कि आपको जर्नल एंट्रीज किस तरीके से पास करके चलनी होती है। ठीक है सर, तो सबसे पहला जो ट्रांजैक्शन है वो है when cash is deposited into the bank. तो बहुत ही सिंपल है, कैश आप डिपॉजिट कर रहे हो बैंक के अंदर, तो आपको पहले एक चीज समझनी पड़ेगी कि आपका जो बिजनेस है, आपका जो बिजनेस है वो एक एंटिटी है। ठीक है सर, एक ही हमारा बिजनेस है और जो इस बिजनेस को चला रहा है वो एक व्यक्ति है जिसको हम क्या बोल के चल रहे हैं, ये है हमारा प्रोप्राइटर जो इस बिजनेस को रन कर रहा है। ठीक है सर, और ये बिजनेस जो है वो डील करता है मल्टीपल लोगों के साथ और मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ। उन्हीं में से एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम क्या बोलते हैं, बैंक। ठीक है, जिन जिन लोगों के साथ ये डील करते हैं उन्हीं में से एक ऑर्गेनाइजेशन, एक एंटिटी है जिसको हम कह रहे हैं बैंक, चाहे वो कोई भी बैंक हो, State Bank of India, HDFC, whatever it is. ठीक है, अब ये जो बिजनेस है, ये बिजनेस जो डील करता है ये दो माध्यम से डील करता है, या तो ये कैश में डील करता होगा या फिर ये बैंकिंग चैनल के थ्रू डील करता होगा। बैंकिंग चैनल क्या हो सकता है? तो सर बैंकिंग चैनल कुछ भी हो सकता है, जैसे कि ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू भी डील किया जाता है, आपको लोगों को पता है आज के टाइम पे। थोड़ा पीछे चले जाएं तो चेक के माध्यम से डील किया जाता है, और थोड़ा पीछे चले जाएं तो आप देखते होंगे कि बैंक ड्राफ्ट होते हैं जिसको हम डिमांड ड्राफ्ट कहते हैं। आपने भी कभी कहीं एडमिशन लिया होगा तो आपने देखा होगा कि बैंक ने, बैंक के थ्रू आपको डीडी बनवाना पड़ा होगा। तो डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू भी ट्रांजैक्शंस होती हैं, चेक्स के थ्रू भी ट्रांजैक्शंस होती हैं, और आज के टाइम पे आप देखोगे तो ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू भी ट्रांजैक्शंस होती हैं। ठीक है, ट्रांजैक्शन का मतलब क्या है सर कि या तो पैसा आपके पास आता है या तो पैसा आपके पास से जाता है, ये दोनों ट्रांजैक्शन। और इसके अलावा कैश मोड में ट्रांजैक्शंस होती हैं, वो तो आपने देख ही लिया, वो आपको पता ही है कि भैया कैश आएगा या कैश जाएगा, दैट इज वेरी सिंपल. अब हम कह रहे हैं कि वो सारे मोड जहां पे बैंक्स इन्वॉल्व होंगे, चाहे तो बैंक में पैसा जाएगा या तो बैंक से पैसा आएगा, दोनों सेंस की ट्रांजैक्शंस को आपको देखना है। तो सबसे पहला जो एग्जांपल दिया जा रहा है ये क्या है कि जब आपने कैश डिपॉजिट किया आपने अपने बैंक में, ये आपने देखा होगा, आपने खुद भी करते होगे कि ये बिजनेस है, ये डील करती है, इन्होंने कुछ कैश में सेल किया, इनके पास पैसा आया, इन्होंने जब सेल किया तो इनके पास पैसा रिसीव हुआ। और नो डाउट कैश अगर आपके पास होता है तो आप बहुत ज्यादा कैश अपने जेब में या अपने ऑफिस में या अपनी दुकान में या अपने ऑर्गेनाइजेशन में, अपनी फैक्ट्री में रखना पसंद नहीं करते हैं। तो आप क्या करते हैं, उन कैश को आप टाइमली बेसिस पे इकट्ठा करके बैंक में जाके जमा कर देते हैं, क्योंकि आपको वो सेफ फील होता है और साथ ही में बैंक उसको प्रोटेक्शन के साथ साथ आपको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट वगैरह भी प्रोवाइड करता है, डिपेंडिंग अपॉन कैसा बैंक अकाउंट आपने खुलवा रखा है। ठीक है, तो एक नॉर्मल सिनेरियो है, नॉर्मल ट्रांजैक्शंस है, आप लोग भी करते हैं ऐसा, तो बिजनेस के अंदर तो ये बहुत कॉमनली होता है। तो कभी भी कोई बिजनेस जो है वो कैश ले जाके जमा करेगा बैंक में तो होगा क्या? क्या पैसा किसी और के पास जा रहा है, किसी थर्ड पार्टी के पास जा रहा है? नहीं, ये बैंक में जो जमा कर रहा है, इस बैंक में इसने अपना एक अकाउंट खुलवा रखा है, इसने अपना एक अकाउंट खुलवा रखा है जिसको हम बोलते हैं बैंक अकाउंट। इस बैंक अकाउंट में ओपन किया हुआ है। अल्टीमेटली इसको आप ऐसे कह सकते हो कि ये बिजनेस के एक जेब से पैसा उठ के दूसरे जेब में जा रहा है। मोटे तौर पे ये कह सकते हैं बैंक अकाउंट भी आपका ही है, आपका ही खाते में आपने जाके अपना पैसा जमा कर दिया, आप जब चाहे निकाल सकते हैं, अल्टीमेटली वो आपका पैसा है, बस वो एक सेफ जगह पे सेफ हाथों में चला गया। ठीक है, तो मोटे तौर पे इसको आप क्या कह सकते हो कि आपका पैसा है, आप ही के पास है, बस उसका फॉर्म चेंज हो गया। पहले वो नगद के रूप में था आपके पास, अब वो आपके बैंक में जमा हो गया। जब आप निकालना चाहोगे तो फिर से वो नगद के रूप में आपको अवेलेबल हो जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली भी वहां से पेमेंट कर पाओगे किसी भी थर्ड पार्टी को। ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है कि किसी भी बिजनेस के पास से जब वो कैश डिपॉजिट कर रहा है तो उसके पास जा क्या रहा है, उसके पास आ क्या रहा है। सिंपल तौर पे अगर मैं बात करूं आपसे कि जा क्या रहा है और आ क्या रहा है, तो आप कह सकते हो यहां पे दो ट्रांजैक्शंस के अंदर दो एलिमेंट इन्वॉल्व है, एक क्या कैश, एक क्या इन्वॉल्व है कैश, और दूसरा क्या इन्वॉल्व है आपका बैंक। अब आपने देखा था जो बैंक है ये कौन से नेचर में क्लासीफाई होता है, तो आपने देखा था बैंक जो है वो पर्सनल अकाउंट में क्लासीफाई होता है। ठीक है सर, पर्सनल के अंदर कौन सा था सर, नेचुरल था, रिप्रेजेंटेटिव था या आर्टिफिशियल था? तो हमने देखा था ये एक आर्टिफिशियल के अंदर क्लासीफाई होता है। क्यों? क्योंकि बैंक जो है वो कोई अपने आप में व्यक्ति नहीं है और रिप्रेजेंटेटिव का तो सवाल ही नहीं उठता। तो उसके अलावा जितने भी इंस्टीट्यूशंस वगैरह हैं वो सारे के सारे आर्टिफिशियल में कवर होते हैं। तो बैंक हमारा किसमें आता है, आर्टिफिशियल में आता है। चलिए उतना डीप जाने की जरूरत नहीं है। पर्सनल का अगर आप रूल याद करेंगे तो आप क्या बोलेंगे, debit the receiver credit the giver. ठीक है, तो बैंक यहां पे पैसा रिसीव कर रहा है या पैसा दे रहा है, तो ऑब्वियसली बैंक यहां पे पैसा रिसीव कर रहा है, तो बैंक यहां पे रिसीवर है, तो इसको होना चाहिए क्या, डेबिट। ये बात समझ में आती है? बिल्कुल सर। और कैश की बात करें तो कैश किसमें क्लासीफाई होगा, तो कैश आपका आएगा रियल अकाउंट के अंदर, क्योंकि एक प्रकार का एसेट है, आपकी पूंजी है। और कैश आपके पास से आ रहा है या जा रहा है, तो कैश आपके पास से जा रहा है। रियल अकाउंट का रूल लगाएंगे तो क्या बोलेंगे आप, debit what comes in and credit what goes out. तो कैश आपके पास से जा रहा है तो अल्टीमेटली क्या होना चाहिए, ये क्रेडिट होना चाहिए। बिल्कुल लॉजिकल है, रूल्स के ऊपर बिल्कुल सेट हो रहा है। तो बैंक हमारा होना चाहिए डेबिट, कैश होना चाहिए हमारा क्रेडिट। तो इसको अगर आप journal entry की फॉर्म में लेके आओगे तो आप क्या बोलोगे, bank account debit to cash account. Narration लिखोगे क्या, बीइंग वर्ड लगा के सेम टू सेम छाप दोगे यहां से लेके यहां तक, कैश डिपॉजिटेड इनटू बैंक। हमने यही देखा था कि नरेशन में बेसिकली क्या होता है, ब्रीफ एक्सप्लेनेशन लिखनी होती है। तो अल्टीमेटली आप अगर क्वेश्चन आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो जो भी आपका सवाल है आपको वही मोटा मोटा वहां पे उतार देना होता है। ठीक है, तो this is your first transaction. I hope आपको समझ में आ गया कि बैंकिंग ट्रांजैक्शन का मतलब क्या है और किस तरीके से हम उसका इंपैक्ट देख के चल रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं when cash is withdrawn from the bank, just opposite.
जस्ट अपोजिट हो रहा है। यहाँ पे आपके पास कैश क्या है, आएगा, और डेबिट यहाँ पे आप किसको करोगे, कैश को करोगे, क्योंकि कैश आपके पास आएगा। और बैंक यहाँ पे क्या है, रिसीवर है या गिवर है, तो यहाँ पे बैंक आपका गिवर है, बैंक आपको पैसे दे रहा है, ये वो व्यक्ति है, वो इंस्टीट्यूशन है जो आपको पैसे दे रहा है, तो दिस इज द गिवर। तो पर्सनल अकाउंट के हिसाब से आप गिवर को आप क्रेडिट करते हो, और रियल अकाउंट के हिसाब से जो आपका आता है आपके पास डेबिट व्हाट कम्स इन, तो कैश यहाँ पे आपके पास आएगा तो आप इसको डेबिट करोगे। अल्टीमेटली भी आपने अगर ये ट्रांजैक्शन क्लियर कर लिया तो इसका अपोजिट ट्रांजैक्शन ही हो रहा है। यहाँ पे आप कैश डिपॉजिट कर रहे थे, बैंक में पैसा जा रहा था, कैश आपके पास से कम हो रहा था, यहाँ पे आपके पास कैश आ रहा है क्योंकि आप बैंक से पैसा निकाल रहे हो। तो जस्ट अपोजिट एंट्रीज की क्या हो जाएगी, cash account debit to bank account. I hope it is very much fine, कोई दिक्कत वाली बात यहां तक अपने को नहीं है। नरेशन में आप सेम लिख दोगे, been cash withdrawn from the bank. ठीक है सर, बिल्कुल बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, अगला ट्रांजैक्शन है when cheques, draft, ETC receive from the customer bank account are deposited into the bank on the same day. अब इस चीज को समझिए कि आप देखेंगे कि आपको सपोज आपने कुछ सेल किया या कोई भी ट्रांजैक्शन की और आपको पैसे मिले, आपको चेक मिला, आपको कैश की फॉर्म में नहीं मिला, आपको किसी ने चेक दिया है, आपको चेक रिसीव हुआ है। ठीक है, लेट से मैं कहता हूं आपको जो चेक रिसीव हुआ है वो किससे रिसीव हुआ है, वो एक व्यक्ति से रिसीव हुआ है जिसका नाम क्या है, उसका नाम है राम। ठीक है, अब राम से जब आपको चेक रिसीव हुआ तो अल्टीमेटली क्या आपके पास पैसे आए हैं या फिर एक कागज का टुकड़ा आया है? एक कागज का टुकड़ा आया है जिसको हम क्या नाम देते हैं, जिसको हम चेक का नाम देते हैं। उसमें आपका नाम लिखा हुआ है, आप उसको बैंक में डालेंगे तो आपके अकाउंट में उतने पैसे क्रेडिट हो जाएगा। बट फॉर टाइम बीइंग अगर बात करूं तो आपको क्या मिला है, एक चेक मिला हुआ है। ठीक है, एक पेपर मिला हुआ है, एक पेपर है जिसमें आपका नाम लिखा है, अमाउंट लिखा है, जो भी बैंक का डिटेल वगैरह होंगी वो सारी चीजें लिखी हुई हैं। बट क्या ये कैश है? नहीं। क्या ये कैश के रूप में यूज किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं यूज किया जा सकता है। एक आपको चेक मिला है। ठीक है, अब आपको एक किसी कस्टमर से चेक मिलता है और आप उसको अपने बैंक में उसी दिन डिपॉजिट कर देते हो, तो क्या उसी दिन वो जो चेक है वो आपके पैसे में कन्वर्ट हो गया कि नहीं हो गया? जैसे ही वो आपके बैंक में क्रेडिट होगा, दैट मींस अब आपके पास उतना पैसा है, उसको आप जिस तरीके से चाहे यूज कर सकते हैं। आप चाहे तो कैश की फॉर्म में निकाल सकते हैं, चाहे तो बैंकिंग मोड पे ही आप किसी को पे कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं, जो करना चाहे वो कर सकते हैं। बट जो चेक था क्या वो कैश के रूप में यूज हो सकता था? नहीं हो सकता था। बट यहां पे उस चेक को हमने सेम डे बैंक में जमा कर दिया, मतलब मैंने आज सेल की, आज चेक मिला, आज ही मैंने उसको बैंक में डाल दिया। तो अल्टीमेटली हुआ क्या है कि मेरे को एक व्यक्ति से पैसा मिला। ठीक है, अब इस ट्रांजैक्शन को आप डिटेल में जरा समझेंगे तो आप कैसे बोलेंगे, इसको थोड़ा सा डिटेल में लेते हैं कि एक व्यक्ति है, उसको आपने कुछ सेल किया, ये आपका बिजनेस है, आपने इस व्यक्ति को सेल किया, इसका मैंने नाम एग्जांपल के रूप में लिया था राम। ठीक है, अब राम को जब आपने सेल किया होगा तो आपने एंट्री क्या की होगी ये बताइए जरा। सेल की एंट्री हम पीछे सीख चुके हैं, तो सेल की एंट्री क्या की है, ऑब्वियस सी बात है ये आपको चेक के रूप में पेमेंट दे रहा है, मतलब आपने जो सेल की है वो क्रेडिट में की होगी, कैश में नहीं की है। ठीक है, अब जब आपने इसको सेल किया तो आपने इसकी एंट्री क्या की होगी, आपने एंट्री किया होगा राम अकाउंट डेबिट, अकाउंट ना भी लिखे तो चलेगा, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है, ये आपने सेल कर दिया। अब आपने कहा कि भैया राम मुझे तुमसे पांच सौ रुपए लेने हैं, पांच सौ रुपए का मैंने तुमको सेल किया। राम ने कहा ऐसा करो भैया मेरे से चेक ले लो। हमने कहा लाओ जी चेक दे दो। अब उसने आपको चेक दिया और वो चेक आपने सेम डे बैंक में डाल दिया। सेम डे जब बैंक में डाला तो आपके बैंक में ऑटोमेटिकली पैसे आ गए, ठीक है। तो बैंक यहाँ पे क्या है, रिसीवर है या गिवर है? ऑब्वियसली बात है बैंक आपका यहाँ पे रिसीवर है, बैंक को पैसे मिल रहे हैं तो बैंक आपका हो जाएगा क्या, डेबिट। और ये पैसे आपको किससे मिल रहे हैं, ये पैसे आपको मिल रहे हैं किससे, राम से। तो आप क्या लिखोगे, bank account debit to Ram. Cheque किससे मिला है आपको, राम से। अच्छा जी, यहां पे सर सवाल में जो यहां पे हमने ट्रांजैक्शन लिखी है यहां पे तो हमने नाम लिखा नहीं है, तो अगर ऐसा सिचुएशन होगा तो आप क्या बोलोगे उसको, उसको आप बोलोगे कस्टमर पर्सनल अकाउंट, ठीक है। उसको आप क्या बोलोगे, कस्टमर पर्सनल अकाउंट, क्योंकि यहाँ पे कस्टमर वर्ड यूज हुआ था। इसकी जगह पे आप और क्या बोल सकते हो, आप इसको डेटर भी बोल सकते हो, एक ही बात है, वो व्यक्ति जिससे अपने को पैसा लेना होता है वो हमारा डेटर ही कहलाता है, ठीक है। तो जैसा भी सवाल होगा, पॉइंट इज कि बैंक अकाउंट डेबिट टू जिससे चेक मिला है अपने को, जिससे चेक मिला है वो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, जिससे हमें पैसे लेने थे उससे हमें पैसे मिल गए और हमने चेक को डिपॉजिट कर दिया बैंक में, ठीक है। अब इसमें मैं बार-बार क्यों इंफेसिस कर रहा हूं कि चेक मिला चेक डिपॉजिट कर दिया, चेक मिला चेक डिपॉजिट कर दिया, क्योंकि जब आप नेक्स्ट पॉइंट पे आओगे यहां पे क्या है कि आपको चेक या ड्राफ्ट कुछ भी, ठीक है, both are paper, both are paper, cheque मिले वो भी एक पन्ना है, एक पेपर है, ऑल्दो वो एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में काम करता है बैंकिंग चैनल में, but for you it is a paper जब तक कि वो आपके बैंक में इन कैश नहीं हो जाता। सेम ड्राफ्ट के रूप में अगर किसी ने पेमेंट की है तो आपको ड्राफ्ट रिसीव हुआ है, बोथ आर सिमिलर थिंग्स, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये रिसीव्ड हुआ कस्टमर से, are not send to bank on the same day. अब इसको जरा समझिए, आपको एक चेक मिला, आपने कहा यार डेली डेली चेक नहीं भेजेंगे, पांच सौ रुपए का चेक है, इकट्ठे हो जाए दो चार पांच दस चेक तो एक साथ बैंक में भेज देंगे, कौन डेली डेली जाने आने के पैसे खर्च करे, इतना बड़ा तो चेक भी नहीं है। तो ऐसा पॉसिबल है कि आप चेक कई सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो उसके बाद आप बैंक में भेजना पसंद करते हैं, ठीक है सर। तो आज की डेट में जब आपको ये चेक मिला है, जब आपने इसको बैंक में नहीं भेजा, लेट से आपको ऐसा कोई चेक रिसीव हुआ दस तारीख को और आपने उसको बैंक में भेजा है पंद्रह तारीख को, ठीक है, किसी भी महीने के दस तारीख को आपको चेक रिसीव हुआ और आपने उस दिन में बैंक में नहीं भेजा, तो आपके पास क्या है, आपको कुछ तो रिसीव हुआ है, लेकिन क्या रिसीव हुआ है, क्या कैश है? नहीं जी। क्या आप बैंक लिख सकते हो, क्या बैंक में पैसे आ गए? नहीं जी, बैंक में पैसे भी नहीं आए। तो ये है क्या, ये एक चेक है जो आपके हाथ में रखा हुआ है, ये बेसिकली एक चेक है जो सामने वाला व्यक्ति आपके हाथ में पकड़ा के चला गया है। तो उसको आप क्या बोलते हो, उसको आप बोलते हो चेक इन हैंड। उसको हम क्या बोलते हैं, cheque in hand account debit to, जिससे मिला उसका नाम। सेम ट्रांजैक्शन तो सेम है कि ये राम को आपने सेल किया था, राम ने आपको चेक दिया, या फिर किसी भी व्यक्ति ने आपको चेक दिया हो तो आप उसका नाम लिख दोगे। मैं मोटे तौर पे यहां लिख सकता हूं क्या, कस्टमर का पर्सनल अकाउंट, जो भी कस्टमर होगा उसका पर्सनल अकाउंट यहां पे क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। अब ये एक अलग सी चीज बनाई, चेक इन हैंड। सर ये क्या होता है, ये तो ना कैश है ना बैंक है, किसी काम का ही नहीं है। ऑब्वियसली ये दस तारीख को किसी काम का नहीं है, बट जब भी भविष्य में आप इसको बैंक में भेजेंगे, ये चेक इन हैंड जो है वो बदल के क्या हो जाएगा, आपका बैंक अकाउंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो चेक इन हैंड के अंदर जो भी अमाउंट एंटर्ड होगा वो आपके बैंक में उतना अमाउंट से आपका जो अकाउंट है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन क्या है, on the date when above cheques, drafts, ETC are sent to the bank. जो चेक आपको रिसीव हुआ था 10 तारीख को, अब आपने उसको बैंक में भेज दिया। जब आप बैंक में भेज दोगे तो अगेन बैंक क्या बन जाएगा यहाँ पे, रिसीवर, तो बैंक अकाउंट हो जाएगा आपका डेबिट। और आपने क्या भेजा है, क्या आपका गया है, तो आपका गया है cheque in hand, cheque in hand account. अब आप इन दोनों ट्रांजैक्शन को अगर जोड़ोगे तो आप देखोगे चेक इन हैंड यहाँ डेबिट हो रहा है या चेक इन हैंड क्रेडिट हो रहा है, ये अपने आप में कैंसिल हो सकता है। तो अल्टीमेटली जो एंट्री बन रही है वो क्या बन रही है, bank account debit to customer personal account. But इसकी दो एंट्री क्यों करनी पड़ी, क्योंकि ये एंट्री हुई है 10 तारीख को, ये एंट्री हुई है आपकी 15 तारीख को। अगर ये दोनों एंट्री एक ही दिन में हो जाती तो हम दो एंट्री नहीं करते, क्योंकि तब भी तो आपको सुबह सपोज 10 बजे चेक मिला, आपने 12 बजे बैंक भेज दिया, तो हम ऐसा तो है नहीं कि 10 बजे ये एंट्री करेंगे और फिर 12 बजे ये एंट्री करेंगे, नहीं। अगर सेम डे में आपका ट्रांजैक्शन क्लियर हो जा रहा है तो उस केस में आप दो एंट्री नहीं करते हो, आप ऐसा मान के चलते हो कि आप डे एंड पे रिकॉर्डिंग कर रहे हो और डे एंड पे अगर कुछ चेक इन हैंड बचा हुआ है तो उसको रिकॉर्ड करना जरूरी है, क्योंकि हमें रिकॉर्डिंग जो करनी होती है वो डेली बेसिस पे करनी होती है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। अदरवाइज तो आप 10 को कोई एंट्री ना करो, सीधा सीधा 15 तारीख को ये एंट्री कर दो bank account debit to Ram, कर सकते हैं, बट उससे क्या होगा, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो आपका है वो मेंटेन नहीं हो पाएगा, आपकी डेली एंट्री की जो आपको प्रथा सिखाई गई है वो आप फॉलो नहीं कर पाएँगे। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि आपको 10 तारीख को एंट्री करनी है क्या, जो cheque receiver cheque in hand to customer, और जब ये चेक इन हैंड वाला आप बैंक भेज दोगे तो आपका चेक इन हैंड क्या हो जाएगा, क्रेडिट, अल्टीमेटली ये हो गया कैंसिल, और पैसा जो है वो आपके बैंक में डेबिट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से इस ट्रांजैक्शन को लेते हैं। बेसिकली ये जो थर्ड नंबर की ट्रांजैक्शन की, इसी को ब्रेक किया गया कि जब चेक आपके हाथ में है और जब वो बैंक चला गया, इन दो एंट्री में उसको हम तोड़ देते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब इसके अगर आगे बढ़े तो क्या कह रहा है, when a customer directly deposit the amount in our bank account. अब देखो जी, एक तरीका तो ये है कि कस्टमर हमको चेक दे और हम ले जाके उसको बैंक में डाल दें, तो उस केस में एंट्री हमने क्या देखी थी, बैंक अकाउंट आपका डेबिट हुआ क्योंकि बैंक रिसीवर है और टू जिस कस्टमर से आया। अब यहाँ पे कस्टमर हमारा बहुत अच्छा है, वो कहता है जी हम आपको तकलीफ क्यों दें, हम आपका अकाउंट हम जानते ही हैं, आपकी अकाउंट डिटेल लिख के हम उसको बैंक में आपके जमा कर देते हैं। हमने कहा कोई दिक्कत नहीं। उस केस में एंट्री क्या होगी, एंट्री तब भी आपकी सेम रहेगी, सेम रहेगी, bank account debit to customer personal account. ये बेसिकली वही एंट्री होगी जहाँ पे आपको चेक रिसीव हुआ और आपने सेम डे में बैंक में डाल दिया, और अगर कस्टमर ने आपको ना दिया और आपके बैंक में डायरेक्टली रिसीव करा दिया तो भी बात एक ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस ट्रांजैक्शन दिख अलग रही है बट इंपैक्ट दोनों का सेम है कि आपके कस्टमर से आपको पैसे सेम डे में रिसीव हो गए, चाहे चेक मिला और आपने बैंक में डाला या फिर उसने डायरेक्टली बैंक में डाल दिया, इंपैक्ट सेम ही क्रिएट हो रहा है। ठीक है सर, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है when a cheque previously deposited into the bank is dishonoured. अब सर ये डिसऑनर्ड को जरा समझना पड़ेगा कि ये डिसऑनर्ड होता क्या है। ठीक है, तो डिसऑनर्ड का मतलब क्या है, आपने सुना होगा कि सपोज कीजिए ये व्यक्ति है एक राम, इसने आपको चेक दिया, आपका नाम है क्या, आपका नाम है लेट से रवि, ठीक है, आपको इसने चेक दिया। अब जो चेक दिया इसने आपको चेक दे दिया दस हजार रुपए का, लेकिन इसके बैंक अकाउंट में जो पैसे थे वो थे सिर्फ और सिर्फ छह हजार रुपए। तो इस केस में आपने सुना होगा कि चेक जो है वो बाउंस हो जाता है, मतलब कि ये दस हजार रुपए जब आप अपने अकाउंट में डिपॉजिट करते हो तो जब ये डिपॉजिट होता है तो ऑब्वियसली ये इसके बैंक को चेक किया जाता है, इसके बैंक बैलेंस को चेक किया जाता है और पता लगता है छह हजार ही है, तो उसको हम बोलते हैं चेक डिसऑनर्ड हो जाना। डिसऑनर्ड का मतलब कि जो चेक के अंदर पेमेंट इसने प्रॉमिस की थी वो उस बात को ऑनर नहीं कर पाया। ऑनर मतलब कि अगर उसने कहा था कि लो जी इस चेक के माध्यम से आप दस हजार रुपए निकाल लोगे, लेकिन जब बैंक में वो ऑनर होने गया, मतलब वो इनकैश होने गया, तो बैंक वाले ने कहा कि नहीं भैया इनके अकाउंट में तो इतने पैसे ही नहीं है, इनके अकाउंट में सिर्फ छह हजार रुपए ही है। तो उस केस में वो ऐसा नहीं करता है कि छह हजार रुपए निकाल के दे देगा, वो आपका चेक ही डिसऑनर्ड कर देगा। इसको सिंपल लैंग्वेज में कहें तो आपका चेक कैंसिल हो गया, आपको पैसे उसके बदले नहीं मिल पाएंगे। क्यों? क्योंकि सामने वाले के अकाउंट में उतने पैसे ही नहीं मौजूद हैं। ठीक है, इसको बोलते हैं चेक डिसऑनर हो जाना। अब चेक डिसऑनर होने के ऊपर प्रैक्टिकल लाइफ में आप देखेंगे तो पेनल्टीज वगैरह भी लगती हैं, आपके ऊपर भी लगती है, आपका बैंक आपके ऊपर लगाता है कि भैया तुमने हमारा टाइम खोटी किया, टाइम खराब किया, हम तुम्हारे अकाउंट से कुछ भी जो नॉमिनल चार्जेस होंगे दो सौ चार सौ रुपए वो काट लेंगे। और सामने वाला जो होता है ये भी इसके ऊपर, जो राम का बैंक होगा, लेट से आपका जो बैंक है वो है एसबीआई, और जो ये राम का बैंक है ये है एचडीएफसी, तो एचडीएफसी भी चार्जेस लगाएगा इसके ऊपर। क्यों? क्योंकि बैंक ने इसको भेजा होगा, मतलब इसने एसबीआई में जमा किया, एसबीआई ने एचडीएफसी को भेजा, एचडीएफसी ने चेक करके इन्फॉर्म किया कि नहीं भैया इसके अकाउंट में इतने पैसे नहीं है, फिर इसने डिसऑनर किया। तो कहने का मतलब क्या है कि दोनों बैंक यहाँ पे इन्वॉल्व होती है, दोनों बैंक का टाइम एंड एफर्ट जाता है, तो इसलिए दोनों बैंकों ने ऐसा कहा कि भैया इस टाइप की हरकत कोई ना करे कि फर्जी चेक घुमाता रहे। और ये क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर भी आता है, अगर आप इसको लॉफुली देखेंगे तो अगर आपके पास पैसे नहीं है और आप चेक काट के दे रहे हो और वो चेक अगर बाउंस हो जाए तो इस व्यक्ति के अगेंस्ट क्रिमिनल सूट भी फाइल किया जा सकता है, इसके ऊपर केस भी किया जा सकता है कि ये फर्जी इंसान है, फ्रॉड इंसान है। ठीक है, तो वो तो एक हो गई नेक्स्ट लेवल की चीज कि ये व्यक्ति जो है, ये व्यक्ति चाहे तो इसके ऊपर फ्रॉड का केस दे सकता है कि भैया इसने मुझे चेक दिया और वो चेक जो है वो बाउंस हो गया, मतलब ये उसकी पेमेंट अदा नहीं कर पाए। और जो बैंकिंग वाले होते हैं वो इसके ऊपर सुटेबल चार्जेस जो भी उनके बैंक के अकॉर्डिंग होता है डिसाइडेड, वो भी इसके ऊपर लगाते हैं। एचडीएफसी वाला लगाएगा राम के ऊपर और एसबीआई वाला लगाएगा रवि के ऊपर। ठीक है, फिलहाल उसकी बात यहां पे नहीं कर रहा है, वो चार्जेस की एंट्री करना कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए जी, तो फिलहाल किसकी बात कर रहा है, फिलहाल ये कह रहा है कि अगर कोई ऐसा चेक हमने डिपॉजिट किया था वो डिसऑनर हो जाएगा तो क्या होगा। तो जब आप देख रहे हो चेक डिपॉजिट हो रहा है तो उसके इसमें एंट्री क्या हो रही है, bank account debit to customer personal account. हम ये मान ले रहे हैं कि जब हमने चेक बैंक में डाला तो हमारा बैंक रिसीवर है, बैंक में पैसे रिसीव हो गए और कस्टमर जो हमारा डेटर था उसको हमने उतने से कम कर दिया। मतलब कि लेट से ये जो कस्टमर पर्सनल अकाउंट है ये है हमारा राम, राम से मुझको लेने थे एक लाख रुपए, इसने मुझे उसमें से दस हजार रुपए भी दिए, तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला bank account debit to customer personal account. इसका मतलब कि इसकी जो उधारी है वो मैंने दस हजार रुपए से कम कर दी। ये डेटर मेरा डेबिट में था एक लाख रुपए से, मैंने इसमें से क्रेडिट कर दिया कितना, दस हजार रुपए, मतलब कि मैंने इसमें से दस हजार रुपए माइनस कर दिया। मैंने कहा अब तुम मुझे कितने दोगे, सिर्फ नब्बे हजार रुपए दोगे। लेकिन पता क्या लगा आगे चल के कि भैया ये जो चेक है ये तो क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। डिसऑनर हो गया तो हम क्या बोलेंगे, भैया तुम्हारी कोई उधारी माफ नहीं हुई, वापस से तुम्हें कितने देने हैं, एक लाख रुपए ही देने हैं। मतलब कि इस एंट्री को हम रिवर्स कर देंगे। रिवर्स करने का मतलब क्या हुआ कि कस्टमर पर्सनल अकाउंट जो हमने क्रेडिट किया था उसको हम वापस से क्या कर देंगे, डेबिट, और जो बैंक अकाउंट हमने डेबिट किया था उसको वापस से क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। मतलब कि जब पैसा रिसीव होता है उसकी जो एंट्री होती है उसका जस्ट अपोजिट एंट्री हो जाएगा, डिसऑनर की एंट्री हो जाएगी। अब ये बताइए कि डिसऑनर वाली सिचुएशन क्या कभी भी चेक इन हैंड के केस में पॉसिबल है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि डिसऑनर का पता कब लगेगा, जब आप उसको बैंक में डिपॉजिट करोगे। इसलिए बैंक में डिपॉजिट होने के बाद ही चेक डिसऑनर होगा, और उसके बाद जब उसके बाद डिसऑनर होगा तो चेक इन हैंड का जो रोल है वो ऑटोमेटिकली खत्म हो चुका होगा। रोल जो बचेगा वो यही बताएगा कि कस्टमर से हम वापस पैसा रिकवर करेंगे, उसको रिकवरेबल खड़ा करेंगे, मतलब उसको हम डेबिट कर देंगे, और जो बैंक में हमने रिसीवर माना था वो अल्टीमेटली रिसीवर हुआ नहीं, तो उसको हम कैंसिल करने के लिए क्रेडिट कर देंगे। ठीक है, I hope dishonour is not that much big thing. Dishonour का मोटा मोटा कॉन्सेप्ट क्या है वो मैंने आपको बता दिया। करना क्या है तो भैया रिवर्स करनी है एंट्री को, जो आपने एंट्री रिसिप्ट की करते हो उसको कैंसिल करना है। कैंसिल करने के लिए हम उसको रिवर्स करना पड़ेगा, जो डेबिट किया उसको क्रेडिट कर दो, जो क्रेडिट किया उसको वापस से डेबिट कर दो। ठीक है सर। नाउ नेक्स्ट ट्रांजेक्शन आता है, अब when a cheque, when a cheque, ये बेसिकली ये कुछ नहीं है, When a check is received from a customer and discount is allowed to him, हमने किसी से चेक मिला और हमने उसको कुछ डिस्काउंट भी दिया, and if the check is deposited into bank on the same day, और हमने बैंक में उस चेक को डिपॉजिट भी कर दिया। एग्जांपल के रूप में आप कह सकते हो कि किसी से आपको दस हजार रुपए लेने थे, आपने कहा कि लो भैया तुम नौ हजार ही दे दो, एक हजार का तुम्हें डिस्काउंट देते हैं। तो उसने कहा अच्छा ऐसा है, डिस्काउंट मिलेगा, चलो जी हम आपको आज ही चेक काट के देते हैं। उसने आज ही चेक दिया, हमने उसको बैंक में डाल दिया। तो उसके इसमें एंट्री क्या होगी, तो आपको रिसीव कितना हुआ है, डिस्काउंट जो यहाँ पे आपने अलाउ किया है वो आपका फायदा है या नुकसान है, वो आपका नुकसान है। कितने का, हजार रुपए का आपको नुकसान हुआ है, और आपने देखा है क्या कि debit all the expenses and losses, ये आपने नॉमिनल अकाउंट का रूल देखा है। तो आपको यहाँ पे रिसीवर में कितना आएगा, रिसीव कितना हो रहा है नाइन थाउजेंड रुपीज, डिस्काउंट आप कितना अलाउ कर रहे हो, डिस्काउंट अलाउड अकाउंट, ये आपने पीछे की वीडियोस में सीखा था कि जितना हम डिस्काउंट अलाउ करते हैं उसको हम डिस्काउंट अलाउड अकाउंट के नाम से लिखते हैं, टू जिससे हमें पैसा रिसीव हुआ, अगर नाम पता है तो उसका नाम लिख देंगे, अदरवाइज हम क्या लिखेंगे, customer personal account. Customer personal account. Example के रूप में दस हजार रुपए आपको मिलने थे, नौ हजार आपको मिल गए और एक हजार रुपए का आपने उसको डिस्काउंट दे दिया। इस तरीके से आपका मैच कर जाएगा। बिल्कुल सिंपल है, कुछ खास नहीं है। जैसे कि हम रिसीव की एंट्री करते हैं वो रिसीव की एंट्री की है, क्योंकि यहाँ पे डिस्काउंट भी है तो डिस्काउंट एडिशनली डेबिट हो जाएगा, क्योंकि डेबिट ऑल दी एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, तो ये भी एक प्रकार का एक्सपेंस है। 10 का हिसाब सेटल हुआ, लेकिन पैसे कितने मिले? सिर्फ और सिर्फ 9000 रुपए। तो आपका डेटर जो है वो तो कम होगा पूरे के पूरे 10,000 रुपए से, लेकिन रिसीव होगा 9000 रुपए और डिफरेंस जो है वो आपका नुकसान है, वो डिस्काउंट अलाउड अकाउंट में चला जाएगा। अब ऐसा हमने किसी को डिस्काउंट दिया था, सामने वाले ने लालच में अपने को चेक दे दिया था, लेकिन जब हमने चेक डिपॉजिट किया तो पता लगा वो तो डिसऑनर हो गया। मतलब in case the above cheque is dishonoured the discount allowed to the customer will also be withdrawn. मतलब कि अगर ऐसा कोई चेक डिसऑनर हो जाएगा तो हम उसको क्या बोलेंगे कि चलो जी अब तुम आगे हमें 9000 रुपए देना। नहीं, हम उसके कान पे लगाएँगे पहले एक थप्पड़ और उसको क्या बोलेंगे, बेटा तुमको 10,000 देने थे, तुमको हमने लालच दिया, तुमने मुझे फर्जी चेक दे दिया और चेक के वजह से मेरे ऊपर चार्जेस और लग गए हैं, तो अब तुमको वापस से 10 के 10 ही देने हैं, बल्कि जो चार्जेस है वो भी चाहे तो हम रिकवर कर सकते हैं, बट फिलहाल उसकी बात नहीं है, तो हम उसको कोई भी डिस्काउंट नहीं देंगे, जो भी उसको डिस्काउंट दिया था वो उससे वापस छीन लिया जाएगा, उसको विड्रॉ कर लिया जाएगा। भैया तुमको डिस्काउंट जो दिया था वो भूल जाओ, अब तो आगे जब भी चेक लाना पूरा चेक लाना, पूरे के पूरे 10,000 का चेक लाना, ठीक है। तो उस केस में ट्रांजैक्शन की एंट्री क्या होगी, तो भैया एंट्री जो आपने की थी अगेन आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। डिसऑनर जो है ना बहुत ही फेवरेट चीज है, बहुत ही सिंपल चीज है कि जो भी ट्रांजैक्शन होती है उसका उल्टा कर देना आपको जब भी डिसऑनर होगा। डिसऑनर का मतलब क्या है कि कोई ट्रांजैक्शन आपने एज्यूम की बट वो ट्रांजैक्शन क्या हो गई, फेल हो गई। ट्रांजैक्शन फेल हुई तो जो भी आपने ट्रांजैक्शन की एंट्री कर दी थी उस एंट्री को कैंसिल कर दो। कैंसिल करने का मतलब क्या है कि सारी चीजें रिवर्स कर दो, जो डेबिट किया था उसको क्रेडिट कर दो और जो क्रेडिट किया था उसको डेबिट कर दो। तो इस एंट्री को अगर हम रिवर्स करेंगे तो हम क्या बोलेंगे, कस्टमर पर्सनल अकाउंट को हम डेबिट कर देंगे वापस से 10,000 रुपए से, टू बैंक को हम क्रेडिट करेंगे कितने से, 9,000 से, और टू डिस्काउंट अलाउड अकाउंट। अब किसी बच्चे के दिमाग में यह ख्याल ना आए कि सर डिस्काउंट अलाउड तो हमेशा डेबिट होता है, क्रेडिट नहीं हो सकता। बिल्कुल सही, डिस्काउंट रिसीव्ड जो है वो क्रेडिट होता है क्योंकि वो इनकम का पार्ट है। यहाँ पे डिस्काउंट अलाउड को हम इनकम नहीं समझ रहे हैं, हम पुरानी ट्रांजैक्शन को बस कैंसिल कर रहे हैं। डिस्काउंट अलाउड क्रेडिट हो सकता है सिर्फ तब जब डिस्काउंट अलाउड कभी ना कभी पीछे डेबिट भी हो रखा होगा, तो उसको कैंसिल करने के लिए हम क्रेडिट कर सकते हैं। बट फ्रेशली कभी भी डिस्काउंट अलाउड क्रेडिट नहीं होगा। अगर क्रेडिट होने की सिचुएशन आ रही है मतलब आपको डिस्काउंट मिल रहा है और उसको आप डिस्काउंट रिसीव्ड लिखते हो। यहां हम इसको कैंसिल करने के लिए क्रेडिट कर रहे हैं, इसका मतलब इनकम नहीं है, इसका मतलब यह है कि हमारा कोई लॉस हमने माना था वो लॉस एक्चुअल में नहीं हुआ, तो उसको आप इनकम की तरह ट्रीट कर रहे हो, बेसिकली उस लॉस को कैंसिल कर रहे हो, ठीक है ना। तो ये कैंसिल की एंट्री है, तो इसमें हम बस रिवर्सल वाला काम करते हैं और कुछ भी नहीं। Narration same to same, being लगा के पूरा का पूरा क्वेश्चन आप उतार दोगे, ठीक है sir, okay. When a payment is made by cheque, अभी तक तो हमने देखा कि जब हमें चेक मिलेगा, चेक मिलेगा, चेक मिलेगा। अब हम कह रहे हैं कि हम जो है हम पेमेंट कर रहे हैं किसी को, और कैसे कर रहे हैं, चेक के थ्रू कर रहे हैं। हम किसी को पैसे दे रहे हैं और चेक के थ्रू पैसे दे रहे हैं, तो उस केस में एंट्री क्या होगी। I hope जितनी भी एंट्री मैं आपको लिखवा रहा हूं वो आप साथ के साथ लिखते हुए चल रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो आपने किसी को पेमेंट दी, तो अब उस केस में बैंक क्या है, बैंक आपका रिसीवर है या बैंक गिवर है? तो यहां पे बैंक आपका अब गिवर है। अब अगर बैंक गिवर है तो उस केस में क्या होगा, आपके बैंक से पैसे जाएँगे और आपका बैंक हो जाएगा क्रेडिट। ये बात तो समझ में आती है।
नाउ डेबिट कौन होगा? जिसको आप पैसे दे रहे हो। जैसे कि आपको जिससे पैसा मिल रहा था उसको आप क्रेडिट कर रहे थे, अब जिसको आप पैसे दे रहे हो वो आपका क्या हो सकता है? कोई भी पर्सनल अकाउंट, कोई भी पर्सनल अकाउंट जिसको भी आपने पैसे दिए, to bank account, to bank account. अब यहाँ पे क्या है, रिसीवर कौन है? आपका जो बैंक है ये भी आपका एक पर्सनल अकाउंट है और जिसको आप पैसे दे रहे हो वो भी आपका एक पर्सनल अकाउंट है। तो आप क्या बोलोगे? Debit the receiver, credit the giver. जिस व्यक्ति को पैसा मिल रहा है उसको हमने डेबिट कर दिया और बैंक से तो पैसा जा ही रहा है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है, तो बैंक हमारा क्रेडिट हो जाएगा। अब ये पर्सनल अकाउंट में कौन हो सकता है? ये आपका कोई क्रेडिटर हो सकता है, राम श्याम मोहन कोई भी हो सकता है, जो भी होगा उसका आप यहाँ पे नाम लिख दोगे, नाम अकाउंट डेबिट टू बैंक। जैसे मैंने राम को पैसे दिए चेक के थ्रू तो Ram account debit to bank, मैंने श्याम को पैसे दिए चेक के थ्रू तो Shyam account debit to bank. ठीक है, तो यहाँ पे दोनों ही पर्सनल है, पर्सनल अकाउंट का रूल लग रहा है, तो यहाँ पे रूल बनेगा debit the receiver credit the giver. जिसको पैसे मिल रहे हैं वो डेबिट होगा और जिससे पैसे जा रहे हैं वो क्रेडिट हो जाएगा। Now when expenses are paid by issue of cheque, कोई आपने खर्चा पे किया है और उसके लिए आपने चेक इशू किया है, तो खर्चा तो आपको पता ही है, debit all the expenses and losses. तो सपोज आपने रेंट पे किया तो आप क्या बोलोगे? रेंट अकाउंट डेबिट। आपने सैलरी पे किया तो आप क्या बोलोगे? Salary account debit. In general हम कह सकते हैं एक्सपेंसेस अकाउंट जो भी होता है वो हमारा डेबिट हो जाएगा। और अल्टीमेटली गिवर कौन है आपका? गिवर है बैंक, तो बैंक अकाउंट आपका क्रेडिट हो जाएगा। तो एक्सपेंसेस कोई भी आप पे करते हो, जैसे आप कैश में पे करते हो तो आप बोलते हो salary account debit to cash, क्योंकि कैश जा रहा है और खर्चा आपका डेबिट होना है। यहाँ पे आप बोल रहे हो एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट क्योंकि खर्चा डेबिट होना है, कैश नहीं जा रहा, आपके बैंक से पैसा जाएँगे, बैंक आपका यहाँ पे गिवर है तो बैंक आपका क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, चलिए sir, when cash is withdrawn from the bank for personal use of the proprietor. अब कैश अगर आप विड्रॉ करते हो अपने आप के लिए तो उस केस में आप क्या बोलते थे? आप बोलते थे cash account debit to bank account. पैसा आ रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट कर दिया और आपका बैंक जो है वो गिवर है अल्टीमेटली, तो बैंक क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आप कैश आपके पास नहीं आ रहा, ये आपने विड्रॉ कर लिया प्रोप्राइटर ने अपने पर्सनल यूज के लिए। तो पर्सनल यूज के लिए जब भी विड्रॉ किया जाता है तो वो क्या कहलाता है? वो आपका कहलाता है क्या? ड्रॉइंग। वो आपका क्या कहलाता है? ड्राइंग। आपके पास पैसा नहीं आ रहा है, वो पैसा वो अपने घर लेके जा रहा है, तो आप इसकी एंट्री क्या करोगे? Drawing account debit to bank account. ठीक है, बैंक से तो पैसा जाएगा ही, बैंक तो गिवर है ही है, पैसा आपके पास नहीं आया, वो अपने घर ले गया, तो आप उसके कैपिटल से अल्टीमेटली काट रहे हो, उसी को हम ड्राइंग का नाम देते हैं। तो drawing account debit to bank account. ठीक है सर। नाउ नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो आता है आपका इंटरेस्ट का। सर ये इंटरेस्ट क्या होता है? तो इंटरेस्ट ना दो धारी तलवार है, मतलब कि बैंक कुछ एक टाइम पे आपको इंटरेस्ट देती भी है और कुछ एक टाइम पे आपसे इंटरेस्ट लेती भी है। मतलब कि अगर आपके बैंक में पैसे रखे हुए हैं तो बैंक आपको इंटरेस्ट अलाउ करती है, वही अगर आपने बैंक से लोन ले रखा है तो बैंक आपसे इंटरेस्ट चार्ज करती है। तो इस दोनों वर्ड को समझना है। अगर इंटरेस्ट अलाउ किया गया है मतलब आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, ठीक है, और अगर इंटरेस्ट चार्ज किया जा रहा है इसका मतलब कि आपसे इंटरेस्ट लिया जा रहा है, आपके बैंक से उतने पैसे काट लिए जा रहे हैं। आपके बैंक से पैसे क्यों काटे जा रहे हैं? क्योंकि आपने कोई बैंकिंग से इंटरेस्ट वाली ट्रांजैक्शन की होगी, आपने कोई लोन ले रखा है, आपने कोई क्रेडिट कार्ड ले रखा है या कुछ भी ऐसा जिसपे आपका लोन वगैरह चल रहा है और उसके बिहाफ पे बैंक आपसे क्या ले रहा है? इंटरेस्ट ले रहा है। ठीक है, तो अगर इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा तो बताइए आपका फायदा है नुकसान है?
आपसे बैंक इंटरेस्ट चार्ज कर रही है, मतलब आपसे इंटरेस्ट मांग रही है, ले रही है, आपके बैंक से काट दे रही है, उतने पैसे आपके बैंक से काट दे रही है, उड़ा दे रही है, तो ये आपका नुकसान है। तो सारे नुकसान आपको पता है, debit all the expenses and losses. तो ये जो इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट आपका क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट। और अल्टीमेटली पैसा कहां से जा रहा है, पैसा जा रहा है आपके बैंक से, तो बैंक अकाउंट आपका गिवर है, तो बैंक आपका क्रेडिट हो जाएगा। और इसी का उल्टा क्या है, जब आपको इंटरेस्ट अलाउ किया जाएगा, इंटरेस्ट अलाउ किया जाएगा तो आपका फायदा है, आपके लिए इनकम है और इससे आपके बैंक में पैसे बढ़ेंगे, इससे आपके बैंक में पैसे बढ़ेंगे। तो ये एंट्री आपकी जस्ट इसकी अपोजिट हो जाएगी, bank account debit to interest account. Interest account आपका ये इनकम बन गया, तो आपने पता है कि credit all the incomes and gains, और बैंक यहां पर रिसीवर है क्योंकि अल्टीमेटली वो इंटरेस्ट का पैसा आपके बैंक में ही आ रहा है, बैंक आपके बैंक में ही, आपके बैंक के अकाउंट में ही उतना पैसा ऐड कर दे रही है इंटरेस्ट के नाम से, जो कि आप लोगों के खाते में भी होता होगा, जो आपने सेविंग अकाउंट मेंटेन कर रखा होगा। तो अल्टीमेटली बैंक अकाउंट आपका डेबिट हो जाएगा टू इंटरेस्ट अकाउंट, जितना भी इंटरेस्ट आपको अलाउ किया गया है। ठीक है सर। नाउ लास्ट ट्रांजेक्शन आता है बैंकिंग से रिलेटेड, सेम टू सेम है। When bank charges some amount for the services rendered by the bank, जैसे कि आपने देखा होगा कि बैंक आपको एसएमएस फैसिलिटी देती है तो उसका आपके अकाउंट से क्वार्टरली कुछ चार्जेस काट लेती है। बैंक ने आपको एटीएम दिया होता है तो एनुअली कुछ चार्जेस काट लेती है। बैंक आपको चेकबुक देती है तो चेकबुक का चार्जेस काट लेती है। मतलब कि बैंक आपको जो भी सर्विसेज प्रोवाइड करती है उसका वो बैंक अपना चार्जेस लेती है, जिसको हम बैंक चार्जेस के नाम से जानते हैं। अब बैंक चार्जेस आपके लिए फायदा है कि नुकसान है सर? तो बिल्कुल आपके लिए एक प्रकार का ये खर्चा है, और खर्चे आपको पता है कि आपको क्या करने हैं, डेबिट करने हैं। तो बैंक चार्जेस एक प्रकार का खर्चा है, तो आप बोलोगे bank charges account debit to, क्या हो रहा है, आपके बैंक से उतने पैसे जा रहे हैं, तो टू बैंक अकाउंट, तो bank charges account debit to bank account. तो ये एंट्री या फिर इंटरेस्ट वाली एंट्री बोथ आर सेम, बस फर्क इतना है कि ये बैंक चार्जेस है। बैंक चार्जेस होता है जब आपको कुछ सर्विसेज दी जाती हैं, और ये इंटरेस्ट था, ये भी आपका खर्चा था, लेकिन ये इंटरेस्ट तब होता है जब आपको कोई लोन दिया गया है, कोई आपको उधारी मिली है बैंक के थ्रू और बैंक उसके ऊपर ब्याज कमा रहा है। यहां पे ब्याज नहीं कमा रहा है बैंक, आपने ये जो इंटरेस्ट है ये बेसिकली कोई लोन के ऊपर होगा जो कि आज नहीं कल आप चुका दोगे, और ये वो सर्विसेज है जो आप बैंक से ले रहे हो और उसके ऊपर बैंक एक इनकम अर्न कर रहा है जिसको वो बैंक चार्जेस के नाम से मांगता है आपसे, और आपके अकाउंट से उतना पैसा वो डिडक्ट कर लेता है। ठीक है, but in your case both are the expenses, चाहे इंटरेस्ट चार्ज किया जाए चाहे बैंक चार्जेस चार्ज किए जाए, both are charge on you, both are categorize into expenditure और debit all the expenses and losses के अकॉर्डिंग वो आपका डेबिट हो जाएगा, चाहे वो बैंक चार्जेस हो, चाहे वो कोई एक्सपेंस हो, चाहे वो इंटरेस्ट हो, all are same, all are under the head of nominal account और उसको आप एक्सपेंडिचर के अकॉर्डिंग ट्रीट करोगे। ठीक है, ये एक इंटरेस्ट ध्यान रखना है। दोनों में हम इंटरेस्ट वर्ड ही यूज करते हैं, चाहे आप इंटरेस्ट चार्ज करने की बात करें, चाहे आप इंटरेस्ट अलाउ करने की बात करें, बट इससे आपको समझ जाना है कि अगर इंटरेस्ट क्रेडिट हो रहा है दैट मींस इंटरेस्ट आपको मिल रहा होगा, और इंटरेस्ट अगर यहाँ पे डेबिट कर रहे हो दैट मींस इंटरेस्ट आप चार्ज करने की बात कर रहे हो। कुछ लोग इसको इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट भी लिख देते हैं, आप चाहें तो लिख सकते हैं इन दोनों में डिफरेंशिएशन क्रिएट करने के लिए कि सिर्फ इंटरेस्ट लिखा है दैट मींस इंटरेस्ट यहाँ पे बैंक से चार्ज किया गया है, और इंटरेस्ट रिसीव्ड लिखा है दैट मींस इंटरेस्ट आपको यहाँ पे रिसीव हो रहा है, मतलब आपकी ये इनकम का पार्ट है। ठीक है, अदरवाइज सिर्फ आप इंटरेस्ट भी लिखेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि क्रेडिट है तो पढ़े लिखे इंसान को यह पता है कि इंटरेस्ट अगर क्रेडिट हो रहा है दैट मींस वो आपको मिला होगा, आपके लिए वो इनकम में क्लासीफाई हुआ है, वो इनकम का पार्ट है। ठीक है सर, तो this is the all extensively, मतलब पूरे डिटेल में हमने बात की और डिटेल में हमने देखा कि बैंकिंग ट्रांजैक्शन कितने प्रकार के हो सकते हैं। This is the maximum possibility कि इतने प्रकार में आपके बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को क्लासीफाई किया जा सकता है। इन्हीं ट्रांजैक्शंस को जब हम क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करेंगे तो आप देखोगे कि आपको बहुत फ्रिक्वेंटली पाए जाएंगे। बट अगर यहाँ पे आपने अंडरस्टैंडिंग अपनी डेवलप कर ली, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, तो आपको किसी भी दिक्कत में, किसी भी सवाल में कोई भी दिक्कत परेशानी पैदा नहीं होगी। ठीक है सर।